हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी ठीक रहोगे। तो आज हम इस ट्यूटोरियल में क्या सीखने वाले हैं देखते हैं। तो आज हम इस ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं गूगल ट्रांसलेट एप्लीकेशन के बारे में। तो गूगल ट्रांसलेट एप्लीकेशन बहुत से लोगों को पता रहेगा, जिनको पता नहीं है उनके लिए बताता हूँ कि गूगल ट्रांसलेट ऑप्शन आपको ट्रांसलेट करने के लिए ईजी हो जाता है। जैसे कि आप अगर इंग्लिश में आपको प्रॉब्लम है तो जिस भी लैंग्वेज में आपको प्रॉब्लम है तो यहाँ पे आप ट्रांसलेट उस लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो इस तरह से गूगल ट्रांसलेट का यूज़ किया जाता है। तो गाइज़, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पे भी क्लिक करना और इस वीडियो को पूरी देखिए। तो यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में ईजिली मिल जाएगा। तो यहाँ से प्ले स्टोर में जाइए। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ से आप गूगल ट्रांसलेट एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद हम इसे डायरेक्टली ओपन करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन ओपन होने के बाद एक ध्यान में रखना, आपके जिस मोबाइल पे आप गूगल ट्रांसलेट चलाने वाले हैं उसमें आपकी ईमेल आईडी होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप जैसे थ्री डॉट पे क्लिक किया, यहाँ पे देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल, मेरी ईमेल आईडी यहाँ पे आपको शो हो रही है। तो यहाँ पे मेल आईडी होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए फर्स्ट इंटरफेस आपको ऐसा आएगा जिसमें आपको फर्स्ट दिखाएगा इंग्लिश एंड हिंदी। तो यहाँ पे इंग्लिश टू हिंदी आप ट्रांसलेट कर सकते हैं, हिंदी हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट कर सकते हैं। अगर आपकी कोई, आपको कोई दूसरी लैंग्वेज में करना है तो यहाँ पे देखिए इंग्लिश के जगह आपको दूसरी कोई लैंग्वेज चाहिए तो यहाँ पे लैंग्वेज आपको बहुत सारे मिल जाएगी, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हिंदी के यहाँ भी सेम लैंग्वेज मिल जाएगी। यहाँ पे सर्च का ऑप्शन भी है, यहाँ से डायरेक्टली सर्च भी कर सकते हो आप। उसके बाद देखिए यहाँ पे इंग्लिश टू हिंदी किया है तो हम टैप टू एंटर टेक्स्ट, तो यहाँ पे जैसे हम यहाँ इंग्लिश में लिखते हैं how are you, how are you, तो यहाँ पे आपको ट्रांसलेट हिंदी में होके आएगा, जैसे कि आप कैसे, ये how are you का ट्रांसलेट यहाँ पे आ, आ गया है। तो इस तरह से आप गूगल ट्रांसलेट का यूज़ करके ट्रांसलेट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैमरा का भी ऑप्शन दिया है, कन्वर्सेशन का ऑप्शन दिया है, ट्रांसक्राइब का भी ऑप्शन है यहाँ पे। तो कैमरा का ऑप्शन में क्या है, तो कैमरा के ऑप्शन में जैसे कि आप क्यू आर कोड स्कैन करते हो तो यही पे सेम यही जो लैंग्वेज आप कैमरा ऑन करके जिस लैंग्वेज पे भी ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ट्रांसलेट हो जाएगा। या आपको ऊपर दिख रहा होगा ये जो लैंग्वेज है उसका इंग्लिश में ट्रांसलेट देखिए स्टॉप ऐसे आ रहे हैं। तो इस तरह से आप लैंग्वेज कैमरे के थ्रू भी ट्रांसलेट कर सकते हो। उसके बाद कन्वर्सेशन का ऑप्शन है। कन्वर्सेशन का ऑप्शन में आप कन्वर्सेशन कर सकते हो हिंदी। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हमने कन्वर्सेशन ट्रांसक्राइब का ये दो ऑप्शन है, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं ट्रांसलेशन के लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थ्री लाइन्स पे जैसे क्लिक करेंगे आप, फ्रेज बुक यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे देखिए your phrase book is empty, tap the star next to translation to save it here. तो यहाँ पे आप सेव भी कर सकते हैं जो, जो भी आपने ट्रांसलेशन किया है। तो यह ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। देन उसके बाद सेव ट्रांसक्रिप्ट, तो ये सेव करने के लिए, ट्रांसक्रिप्ट सेव करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। ऑफलाइन ट्रांसलेशन के लिए यहाँ भी ऑप्शन है। सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, जिसमें आप tap to translate, data usage, camera, region, speed, speed input कितना रहेगा वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो इस तरह से आप google translate का यूज़ करके जो भी आपको ट्रांसलेट करना है, जिस भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, वो आप यहाँ से ट्रांसलेट कर सकते हो। तो वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं है, लाइक नहीं किया होगा तो लाइक करिए और वीडियो पूरी देखने के लिए धन्यवाद।